नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
Jharkhand के सभी स्कूलों में एक से पाँच तक की कक्षाएं पंद्रह जनवरी तक रहेंगी बंद। Jharkhand में बढ़ती ठंड को लेकर शिक्षा विभाग ने छोटे छोटे बच्चों के स्कूल जाने से राहत दिया है। राज्य के सरकारी और निजी स्कूलों में एक से पाँच तक की कक्षाएं पंद्रह जनवरी दो हज़ार तेईस तक बंद रहेंगी। इससे पहले ठंड के कारण सरकार ने सभी स्कूलों को 8 जनवरी 2023 तक बंद रखने का निर्देश दिया था, लेकिन लगातार ठंड बढ़ने के कारण उस आदेश को आगे बढ़ाते हुए कक्षा एक से पाँच के छात्रों की कक्षा पंद्रह जनवरी तक बंद रखने का निर्देश दिया गया है। बता दें कि वर्तमान में राज्य के सभी जिलों में पारा 10 डिग्री सेल्सियस से नीचे हो गया है। Ranchi के कांके में तो पारा 2.3 डिग्री तक पहुंच गया है। वहीं मैक्लुस्कीगंज में ओस की बूंदें भी जमने लगी हैं। बता दें, Jharkhand में बढ़ते ठंड को लेकर शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो ने कक्षा एक से पाँच तक की कक्षाएं पंद्रह जनवरी 2023 तक बंद रखने का फैसला किया है। पलामू टाइगर रिजर्व की शान बढ़ाने वाला तेंदुआ पर खतरा। आदमखोर तेंदुआ के हमले के बाद लातेहार का बेतला सहित पलामू टाइगर रिजर्व के तेंदुआ पर संकट मंडरा रहा है। आशंका बनी हुई है कि कहीं वैसे तेंदुआ भी लोगों के शिकार न बन जाए जो बिल्कुल ही निर्दोष हैं। पलामू टाइगर रिजर्व में बाघ के बाद अब तेंदुआ ने अपना वर्चस्व कायम किया है। वन विभाग से प्राप्त आंकड़े के अनुसार पूरे पलामू टाइगर रिजर्व में करीब अड़तीस तेंदुआ हैं। अकेले बेतला नेशनल पार्क में भी आधा दर्जन से कम तेंदुआ नहीं है। कभी कभार पार्क भ्रमण के दौरान दिखाई देते रहते हैं। बता दें, बेतला नेशनल पार्क सहित आसपास पलान टाइगर रिजर्व के आसपास के कई जंगल क्षेत्र के गांवों में तेंदुआ आने की भ्रामक खबर फैला है। इस कारण तेंदुआ के जीवन पर संकट मंडरा रहा है। शूटर छानते रहे जंगल, तेंदुए ने गांव में घुसकर युवक पर किया हमला। गढ़वा और लातेहार में चार लोगों की जान ले चुका आदमखोर तेंदुए की तलाश में हैदराबाद के आए शूटर शपथ अली खान की टीम तीन दिनों से जुटी हुई है। शनिवार को भी टीम जंगल में तेंदुए की तलाश करती रही। इसी बीच तेंदुए ने रमकंडा थाना क्षेत्र के झगुआही टोला में एक युवक पर हमला कर दिया। युवक इस हमले में बाल बाल बच गया है। तेंदुए के हमले की यह घटना रात आठ बजे की है। गांव वालों के अनुसार तीस वर्षीय युवक दिलदार सिंह किसी काम से अपने घर से बाहर निकला था। इसी बीच तेंदुए ने उस पर झपटा मारकर हमला कर दिया। आसपास हो रहे तेंदुए के हमले के कारण पहले से ही सतर्क दिलदार सिंह ने डंडा उठाया और चिल्लाने लगा। तब तक कई ग्रामीण वहां जमा हो गए। महिला फुटबॉल चैंपियनशिप के लिए भारतीय अंडर ट्वेंटी टीम घोषित। महिला फुटबॉल चैंपियनशिप को लेकर ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन की ओर से India under twenty training camp की घोषणा की गई।
यह कैंप चेन्नई में 8 जनवरी से 23 जनवरी तक आयोजित होगी। इस कैंप के लिए Jharkhand से नौ खिलाड़ियों का चयन हुआ है। भारत के विभिन्न राज्यों से कुल 35 खिलाड़ियों का चयन इस कैंप के लिए किया गया है। बता दें कि बांग्लादेश में 2 से 10 फरवरी तक S F F under twenty महिला फुटबॉल चैंपियनशिप और 4 से 12 मार्च तक F C under twenty women's championship qualify round की प्रतियोगिता आयोजित होने जा रही है। इसी की तैयारी को लेकर कैंप का आयोजन किया गया है। स्वास्थ्य व्यवस्था पर नजर रखने के लिए Jharkhand में बनेगी निगरानी team. Singhbhum chamber of commerce and industries की ओर से आयोजित संवाद कार्यक्रम को संबोधित करते हुए राज्य के स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता ने कहा है कि राज्य का विकास का कार्य रुकने वाला नहीं है। मुझे समस्या के अनुसार समाधान ढूंढना आता है। उन्होंने कहा है कि स्वास्थ्य व्यवस्थाओं की निगरानी के लिए पूरे राज्य में निगरानी टीम बनेगी। वहीं उन्होंने कहा है कि कोविड से लड़ने के लिए Jharkhand तैयार है। उन्होंने कहा है कि उन्नीस हज़ार दो सौ साठ बेड सुरक्षित हैं। इस मौके पर चैम्बर के अध्यक्ष विजय आनंद मुनका ने उन्हें व्यापारियों की समस्याओं से संबंधित एक सूची भी सौंपी है। ईडी ने Jharkhand के तीन कांग्रेसी विधायकों को भेजा नोटिस। प्रवर्तन निदेशालय ने कैश कांड से जुड़ी कांग्रेस के तीन विधायक डॉक्टर इरफान अंसारी, राजेश कच्छप और नमन बिक्सल कोगाड़ी को हाजिर होने का निर्देश दिया है। ईडी ने डॉक्टर इरफान अंसारी को 13 जनवरी, राजेश कच्छप को 16 और नमन बिक्सल कोगोड़ी को 17 जनवरी को हाजिर होने का निर्देश दिया है। तीनों विधायकों को दिन के 11 बजे ईडी के Ranchi स्थित क्षेत्रीय कार्यालय में हाजिर होने का निर्देश जारी किया गया है। बता दें, विधायक कैश कांड में Hemant सरकार को गिराने की साजिश रचने से सिलसिले में अरगोड़ा थाना में प्राथमिकी दर्ज कराने वाले विधायक जयमंगल सिंह उर्फ अनूप सिंह से ईडी पहले चरण में पूछताछ कर चुकी है। अधिवक्ताओं को बीमा का लाभ, कोर्ट फीस कम करने पर विचार, cm Hemant. Jharkhand में कोर्ट फीस बढ़ोतरी के खिलाफ राज्य के अधिवक्ता आंदोलनरत हैं। इसी बीच मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने राज्य में पहली बार मुख्यमंत्री अधिवक्ता संवाद कार्यक्रम का आयोजन सीएम आवास में किया। संवाद कार्यक्रम में विभिन्न जिलों के बार काउंसिल सदस्य, एपीपी तथा अधिवक्ता शामिल हुए। इन्हें संबोधित करते हुए मुख्यमंत्री ने जहां कई महत्वपूर्ण घोषणाएं की, वहीं कोर्ट फीस को कम करने पर विचार करने का भी आश्वासन दिया है। उन्होंने सभी अधिवक्ताओं के लिए दुर्घटना व स्वास्थ्य बीमा की योजना लाने की बात कही। इसके तहत अधिवक्ता सब परिवार प्रति वर्ष बेहतर इलाज के लिए पाँच लाख रुपए तक की सहायता राशि प्राप्त कर सकेंगे। Jharkhand के आंगनबाड़ी केंद्रों में बच्चों को रोज अंडे देने की मांग तेज। Jharkhand व देश के अन्य क्षेत्रों के सैकड़ों सचेत नागरिकों ने मुख्यमंत्री Hemant सोरेन के नाम एक पत्र लिखा है। इस पत्र में इन लोगों ने कहा है कि सरकार बार बार वादा करती है, फिर भी स्कूलों व आंगनबाड़ी केंद्रों में बच्चों को हर दिन भोजन में अंडे नहीं दिए जाते। सरकारी स्कूलों में आठवीं तक के बच्चों को अभी सप्ताह में सिर्फ दो दिन अंडे मिलते हैं। चिट्ठी लिखने वाले सचेत नागरिकों ने कहा है कि आंगनबाड़ी केंद्र में पढ़ने वाले बच्चों को एक दिन भी अंडा नसीब नहीं होता। Jharkhand सरकार ने कई बार वादा किया है कि स्कूलों एवं आंगनबाड़ी केंद्रों में बच्चों को खाने में हर दिन अंडा दिलाया जाएगा, लेकिन आज तक सरकार अपना वादा पूरा नहीं कर पाई। उसके वादे खोखले ही साबित हुए हैं।
बाइक में रखे विस्फोटक से धमाका में सात लोग गंभीर घायल। तोपचांची थाना के सुभाष चौक के पास रविवार दोपहर अचानक एक बाइक की डिक्की में रखे विस्फोटक से विस्फोट करने से पूरे बाजार में हड़कंप मच गया। धमाका इतना जबरदस्त था कि आसपास खड़ी पाँच महिलाओं समेत सात लोग गंभीर रूप से घायल हो गए। गोमो के पिंकू नाम का एक व्यक्ति अपनी बाइक से विस्फोटक सामग्री लेकर गोमो जा रहा था। इसी दौरान जैसे ही वह सुभाष चौक से गोमो जाने वाली रास्ता में मुड़ा, उसकी बाइक में रखा विस्फोटक पदार्थ ब्लास्ट हो गया। धमाके से कई दुकानें भी क्षतिग्रस्त हो गई। घटना के बाद पुलिस और ग्रामीणों की मदद से सभी घायलों को इलाज के लिए धनबाद भेज दिया गया। घायलों में से एक की स्थिति गंभीर बताई जा रही है। कोर्ट फी मामले में राज्य और जिला बार की आपात बैठक। Jharkhand में कोर्ट फी बढ़ने के साथ ही इसका विरोध भी तेज हो गया है। इसको लेकर Jharkhand में अधिवक्ताओं की हड़ताल और सभी Jharkhand सरकार के फैसले का विरोध कर रहे हैं। दो दिन के कार्य बहिष्कार करने के बाद रविवार को Ranchi में राज्य और जिला बार काउंसिल की आपात बैठक चल रही है, जिसमें एसोसिएशन के तमाम पदाधिकारी समेत अधिवक्ता मौजूद हैं। इस बैठक में आगे की रणनीति तय की जाएगी। बता दें, सरकार द्वारा कोर्ट फी बढ़ने का विरोध और Jharkhand में अधिवक्ता की हड़ताल से न्यायिक कार्य पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ता है। वहीं दो दिनों से स्टेट और जिला बार एसोसिएशन के साथ प्रदेश के तैंतीस हजार अधिवक्ता Jharkhand सरकार के फैसले का विरोध कर कार्य बहिष्कार कर रहे हैं। पारसनाथ विवाद मामले में 10 जनवरी को जुटेंगे आदिवासी। पारसनाथ सम्मेद शिखर विवाद खत्म होता नहीं दिख रहा है। इस मामले में अब आदिवासी संगठनों ने इस पहाड़ी को अपना धरोहर बताया है। उनका कहना है कि यह उनके मरांग बुरु हैं और ये सदियों से उनकी पूजा करते आए हैं। बता दें, Jharkhand स्थित सम्मेद शिखर पारसनाथ पहाड़ी के विवाद में अब आदिवासी संगठन और स्थानीय लोग भी कूद पड़े हैं। आदिवासी संगठनों ने पहाड़ी को अपना धरोहर और पूज्य स्थान बताते हुए इस पर दावा ठोका है। धरोहर को बचाने के आह्वान के साथ आगामी 10 जनवरी को यहां देश भर के आदिवासी से जुटने की अपील की गई है। खास बात यह है कि इस संगठनों की अगुवाई झामुमो के वरिष्ठ विधायक लोबिन हेम्ब्रम कर रहे हैं। Jharkhand में कोविड वैक्सीन की किल्लत। कोविड के बढ़ते खतरे की आशंका के बीच एडवाइजरी जारी की गई है। 27 दिसंबर को मॉक ड्रिल के दौरान जल्द टीका मिलने का भरोसा भी दिलाया गया था। केंद्र सरकार ने हर तरह से राज्य को तैयार रहने और वैक्सीनेशन का कवरेज बढ़ाने पर जोर देने का निर्देश दिया है, लेकिन Jharkhand में फिलहाल वैक्सीनेशन का ग्राफ नहीं बढ़ रहा है, क्योंकि केंद्र सरकार द्वारा राज्य को वैक्सीन की खेप नहीं भेजी जा रही है। नतीजा है कि Jharkhand में कोविशील्ड लोगों को सबसे ज़्यादा लगी, जिसका फर्स्ट और सेकेंड डोज करीब सत्तर प्रतिशत आबादी को पड़ा है, लेकिन जब थर्ड डोज लगाने की बारी आई तो टीके ही आउट ऑफ स्टॉक हो गए। Jharkhand के सभी जिले में कोविशील्ड की डोज पिछले दो माह से खत्म है। इसका नतीजा है कि पिछले दो महीने से Jharkhand में वैक्सीनेशन का ग्राफ एक प्रतिशत भी नहीं बढ़ा है।
नौकरी नहीं तो राजनीति से संन्यास वाली हेमंत सरकार की घोषणा का क्या हुआ? बाबूलाल मरांडी। भाजपा विधायक दल के नेता बाबूलाल मरांडी ने एक बार फिर सीएम हेमंत सोरेन को जनता से किए गए उनके वादों को याद दिलाई है। बाबूलाल मरांडी ने 2019 के विधानसभा चुनाव से पहले हेमंत सोरेन के किए गए उस ट्वीट को शेयर किया है, जिसमें उन्होंने पाँच लाख नौकरी और बेरोजगारी भत्ता देने की बात कही थी। मरांडी ने कहा है कि न राज्य में पाँच लाख नौकरी मिली, न बेरोजगारों को भत्ता और न ही खुलेआम नौकरी, नहीं तो राजनीति से संन्यास लेने की घोषणा करने वाले सीएम हेमंत का इस्तीफा आया। आखिर मुख्यमंत्री बिना नियोजन नीति के राज्य के युवाओं को कैसे नौकरी देंगे? धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.